नमस्का, DCP News में आप सभी का पुनस स्वागत, मैं आपके साथ दिवान नोटेल और खास कवरों में आज बात करेंगे धरना परदर्शन को लेकर जिया मैं आपको बताते चलू कि ब्लॉक चक्राता में आज परदान संगठनों द्वारा ब्लॉक किस्तर में धरना परदर्शन कर तालाबंदी की गई परदान संगठनु का कहना है कि बीगत एक वर्ष से मन्डेगा के तहट मिलने वाली धन राशी परदानों को प्राप्त नहीं हो पाई है जिस कारण से ग्राम विकास के सभी काम रुके हुए हैं परदानों ने कहा कि एक ओर जान सरकारें ग्राम विकास की बात करती है वहीं दूसरी ओर जब ग्राम विकास के लिए राशी ही प्राप्त नहीं हो पाएगी तो आखिर गाउं का विकास कैसे संभाव हो सकता है परदान संगठनों ने कहा कि इस दर्ना परदाशन के संबन में पिछले दो तीन दिनों से संबनित अधिकारियों को आगध करवा दिया गया था मगर किसी तरे की कोई संग्या नहीं लिया गया जिस कारण की आज तमाम परदान संगठन दर्ना परदाशन के लिए बाध्य होन पर इस ऊसर पर परदान संगठन के अध्यक्ष दलीप सिंग तोउमर् कोषԱद्यक्ष रंबीरर शर्मा ग्राम परदान दोदा दिनेश वर्मा ग्राम परदान मंजगानगान कवानू के, अतिरिक्त रामलाल शर्मा, ग्राम परदान प्यूनल सई ते तमाम परदान गण उपस्तित रहे। अधिक जानकारी के लिए सिदा ले चलते हैं परदान गणों के पर्तकिरिया की ओर। अधिक्त रहे हैं और अगे जो गाउं की भीकास, वो रूख रही हैं और हम लोगों को इससे बहुत दिक्कत आ रही हैं बहुत कीजतों का सामना करना पड़ रहा है और हम सरकार से जबुजारिश करते हैं जितना जल्दी हो सकता है हमारी यह जो देंदारी है इसको चुकता करें ताकि आगे हम और अपने विकास के पच्पन चलते हैं भारत सरकार को यह आगा करता हूं कि विगभी एक साथ से भी पर समय हो चुका है मंद्रेगा में लगबग 6 करोड 6 करोड की देटा ही हो चुकी है जो कि अभी भुकता नहीं हुए है मार्च में आस लगाए वहरें दिन लेकि ऐसा कोई बज़ें पर्थानों को लगब नहीं हुआ है मंद्रे काता जो कारिया है एक और सरकार कहती है कि गाउं को विकास दिक्सित करें तो हम लोगों ने पुराद जिमेदारी से अपना कारिय किया है ले कि यदि हम वेंडर की दुकान के इर्द-गिर्दा भूमने ही सकते हैं क्योंकि वह पैसों में प्रदारिक करते हैं यदि हम गाउं में चाहें लोगों पैसा लगता है कि परधान लोग जो है पैसे सब अपने धैले पर चुगे हैं ये उनका अमुआन होता है हमारी एक इस् कि अधरनी परधान मंत्री जी से याग्रें करना चाहता हूं कि मौध्या आप यस्टत्वी परधान है परधान मंत्री जी है लेकिन आपने गाउं की स्थिती को शायद पैठाना नहीं होगा क्योंकि जहां पर कहीं किलोमेटर खच्चकों से मैटलर्ट होना पड़ता है जिसका पैसा हमें अपने जीव से देना पड़ता है और यह भुकतान हमने मन्रेगा से नहीं बल्कि अपनी घर में जो तोने स्थिक कारियों होते हैं उससे जो अर्जित पैसा है वो पैसा हमने उस सबी संकटन के अंदर रोश है सरकार की प्रती, सरकार को जगाने के लिए सरकार को यह जेताना चाहते हैं कि आप समय अनुसार आगे भी मन्रेगा के कारियों को भुचालूत से चलाएं और इसका भुकता समय अनुसार हों तो आज की खास कबरों में फिलाल इतना ही आगे के लिए बने रहेगा डी से पिनियों उचके साथ तब तक के लिए हमें दीजेगा इजाजत नमस्कार